हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार से दही वड़े। इन दही वड़ों को आप रोटी से, पराठे से या फिर एज अ स्नैक भी ऐसे ही खा सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा यमी बनते हैं और इसके टेस्ट की मैं गारंटी लेती हूँ, ये 100% बहुत ही ज़्यादा यमी बनने वाले हैं। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने धुली उड़द की दाल ली है 133 ग्राम लगभग, और उसको 5 घंटे भिगो कर रख दिया। फिर मैंने इसका एक पेस्ट बना लिया, बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट आपको बनाना है। और फिर मैंने इसमें पिंच ऑफ हींग ऐड करी, half spoon salt add किया, रेड चिली 1/3 टी स्पून ऐड करी और जिंजर मैंने हाफ टी स्पून। उसके बाद थोड़ा सा फ्रेश कोरिएंडर आप इसमें ऐड कर लें और इन सबको बहुत अच्छे से आपको मिक्स करना है और एक ही डायरेक्शन में आप इसे मिक्स करें, तभी आपके वड़े बहुत ही फूले फूले और सॉफ्ट से बनेंगे। फिर आप थोड़ा सा बैटर लें और पानी में डालें। अगर बैटर पानी के ऊपर तैरता है तो ये तैयार है और अगर नीचे डूब जाता है तो आप थोड़ा सा इसे और फेंटें और इस तरह से आपको पता चलेगा कि ये आपका वड़े का जो बैटर है ये तैयार हो गया है। और उसके बाद हम थोड़ी सी क्वांटिटी लेंगे, उस अपने हाथों पर पानी ज़रूर हाथों में लगाएं और एक पेड़ा ऐसा बनाएंगे। फिर थोड़ा सा पानी लगाकर इसमें एक होल सा कर लेंगे। ये शेप आप बड़े का देंगे तो बहुत ही सॉफ्ट और यमी सा, और ये ट्रेडिशनल वड़े का शेप होता है। वैसे तो नॉर्मली हम कभी गोल भी बना लेते हैं, लेकिन ट्रेडिशनल लुक जो वड़े का होता है वो यही होता है। आप ऐसे एक पेड़ा सा बनाएं, हाथ में पानी लगाते रहें और एक बीच में होल कर दें। ये परफेक्ट आपका वड़ा तैयार है। और इसे मीडियम फ्लेम पे आप लाइट ब्राउन होने तक के इसे फ्राई कर लें। ये देखिए इस तरह से सारे वड़े आप फ्राई कर लें। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया। और इसे हल्के गुनगुने पानी में आप 5 मिनट तक भिगो कर ज़रूर रखें, इससे आपके वड़े और भी ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे। ये देखिए अब दही का प्रिपरेशन कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने 1 लीटर दही लिया है, उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, फेंट लिया है और 1 चम्मच उसमें भुना ज़ीरा पाउडर डाला, आधा चम्मच नमक डाला है मैंने और 1/3 teaspoon red chilli, garlic half teaspoon और black salt half teaspoon, chaat masala half teaspoon और इन सबको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा चटपटा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। आप ज़रूर एक बार बनाएं इसे। उसके बाद 5 मिनट के बाद वड़ों को हाथ से इस तरह से दबाकर एक्स्ट्रा वाटर जो है इसे रिमूव कर देंगे, निकाल देंगे और दही में डाल देंगे।
ये देखिए, सारे वड़े इसी तरह से दही में डाल देंगे। और इधर बघार तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने 5 से 6 लहसुन की कलियाँ ली और गर्म तेल में डाल दी। यहाँ पर फ्लेम लो है। और 4 मैंने लाल मिर्च ली है सूखी, वो डाल दी। हाफ टी स्पून मैंने ज़ीरा डाला और इस बघार को वड़ों के ऊपर डाल दिया। इस तरह से वड़े हमारे पूरी तरह से कंप्लीट हो गए हैं। इस वक्त आप ज़रूर ढक कर रखें आधा घंटा, तभी बघार का फ्लेवर वड़ों में वड़े ऑब्ज़र्व करेंगे। और इस तरह से हमारे वड़े बिल्कुल रेडी टू सर्व हैं। ये बहुत ही यमी बने, आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब।